Hello everyone, welcome to Quant Study. JKSSB class 4 recruitment के लिए जो रीजनिंग है 20 मार्क्स की आउट ऑफ the 100 marks, उसकी ये आपकी सेकंड क्लास है। फर्स्ट क्लास में मैंने आपको Venn diagrams topic start करवाया था, जिसमें मैंने आपको 5 to 6 different type of Venn diagrams दिखाई थी और उसके बेस पे कुछ क्वेश्चंस करवाए थे। सो I hope आपने वो वीडियो देखी थी। सो ये आपकी क्लास 2 है, इसमें वेन डायग्राम ही कंटिन्यू होगी। इसमें कुछ और एग्जाम्पल्स मैं वेन डायग्राम्स की आपको दिखाऊंगी, कुछ डिफरेंट टाइप्स हैं और साथ ही उसके बेसिस पे कुछ क्वेश्चंस हम करेंगे। And as usual there will be one question at the end of the video जो आपको आंसर करना होगा। तो मैं आपको जल्दी से बता देती हूँ, अगर आप लोग JKSSB class 4 के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आपको कहाँ से प्रिपरेशन करनी है। हमारे चैनल पे जाके प्लेलिस्ट टैब के अंडर हमने ये कुछ प्लेलिस्ट बनाई है। जैसे आप देख सकते हैं JKSSB class 4 mathematics, general awareness, reasoning, इस तरह से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएंगी। यहाँ जाके आप लोग अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। सो ये वो क्वेश्चन है जो क्लास 1 के एंड पे मैंने आपसे पूछा था और काफ़ी लोगों ने इसका आंसर दिया था ऑप्शन सी। तो मैं आपको बता दूं ये सही आंसर है। तो कैसे सही होगा, ये जो आउटर सर्कल है ये रिप्रेजेंट कर रहा है गेम्स को और इनर सर्कल एक हॉकी का होगा और एक इनर सर्कल आपका क्रिकेट का होगा। कोई ओवरलैपिंग नहीं होगी हॉकी और क्रिकेट के बीच, बट ये दोनों ही पार्ट हैं गेम्स का। तो ये आपकी वेन डायग्राम कुछ इस तरह से बनेगी। ऑप्शन सी इसका करेक्ट था। तो आज की जो फर्स्ट एग्जाम्पल है वो है ऑथर्स, टीचर्स एंड मेन। ये आपके तीन ग्रुप्स हैं, इसको सर्कल्स के थ्रू कैसे रिप्रेजेंट करते हैं वेन डायग्राम में, let's see. अगर ये सर्कल है जो कि रिप्रेजेंट कर रहा है ऑथर्स को, तो क्या ऑथर्स और टीचर्स में कुछ ऐसे एलिमेंट्स हैं जो कॉमन हो सकते हैं? कुछ टीचर्स ऐसे भी होंगे जो ऑथर्स होंगे या कुछ ऑथर्स ऐसे होंगे जो टीचर्स होंगे, राइट? तो पहले हम दो के बीच का ही रिलेशन बनाते हैं। ये आपका टीचर्स का जो ग्रुप है कुछ इस तरह बनेगा और यहाँ पे ऑथर्स और टीचर्स के कॉमन एलिमेंट्स आएंगे। सो let's see अब मेन का रिलेशन इन दोनों के साथ कैसे डिपिक्ट करना है हमने। अब कुछ ऑथर्स जो होंगे वो मेन होंगे, कुछ विमेन होंगे, उसी तरह टीचर्स भी कुछ मेन कुछ विमेन। सो एंटायरली डिफरेंट जो है वो मेन का ग्रुप नहीं बनेगा। कुछ कॉमन एलिमेंट्स की वजह से इनके सर्कल्स के बीच इंटरसेक्शन बनेगी। जैसे हमने फर्स्ट क्लास में डेफिनेशन पढ़ी थी, अगर आपने वो नोट डाउन की थी तो आप देख सकते हैं कि इंटरसेक्शन ऑफ सर्कल से कॉमन एलिमेंट्स रिप्रेजेंट होते हैं, ऐसा डेफिनेशन में लिखा था। तो कुछ इस तरह से यहाँ पे मेन बनेंगे।
तो ये जो है आपकी ऑथर्स, टीचर्स, मेन, इसकी VENN DIAGRAM कुछ ऐसी बनेगी। अब इसके बीच के ये जो कॉमन एरियाज हैं इनको कैसे इंटरप्रेट करना है उसको देख लेते हैं। ये आपकी VENN DIAGRAM बन गई। एक ग्रुप आपका ऑथर्स का है, one group is for teachers and the third one is for men. तो अगर मैं आपसे पूछूं वो सारे ऑथर्स जो कि टीचर्स भी हैं वो यहाँ पे रिप्रेजेंट होगा इन दोनों सर्कल्स की इंटरसेक्शन पे। उसी तरह अगर मैं पूछूं वो सारे ऑथर्स जो कि मेन भी है तो वो कुछ ये वाला एरिया में रिप्रेजेंट होंगे। उसी तरह से वो मेन जो कि टीचर्स भी है, वो मेन जो कि टीचर्स भी है, वो इस पूरे एरिया में आपके रिप्रेजेंट होंगे। इतना तो हम समझ सकते हैं, राइट। और साथ ही हम ये भी जानते हैं कि ये जो एरिया है जो कॉमन नहीं आ रहा किसी के साथ, ये वो ऑथर्स होंगे जो कि टीचर्स भी नहीं है और मेन भी नहीं है। उसी तरह से ये वाला जो एरिया होगा ये आपका उन टीचर्स का होगा जो कि ऑथर्स भी नहीं है और मेन भी नहीं है, राइट। ये एरिया जो आपका आ रहा है जो कहीं भी इंटरसेक्ट नहीं हो रहा, किसी के साथ कॉमन नहीं है, तो ये वो मेन होंगे जो कि ना ऑथर्स है ना ही टीचर्स है। इसी VENN DIAGRAM में अगर मैं आपको बोलूँ वो कौन सा एरिया है वो ऐसे ऑथर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है जो कि मेन है, यानी मेल ऑथर्स है, but they are not teachers. ये एरिया कैसे आएगा? मैं आपको एडवाइस करती हूँ कि आप अपनी नोटबुक लीजिए, उस पर ड्रॉ कीजिए, साथ साथ आप समझने की कोशिश कीजिए कि वो ऑथर्स जो मेन भी हैं वो तो ये वाला एरिया पूरा था, बट अगर आप देखो जो ये वाला सर्कल है ये तो टीचर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है ना, ये रेड वाला सर्कल तो टीचर्स को रिप्रेजेंट कर रहा था, राइट। ये ऑथर्स का था, ये मेन को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो जो भी इस कॉमन एरिया में होंगे वो ऑथर्स भी है एंड मेन एंड टीचर्स, वो तीनों ही ग्रुप्स को बिलोंग करते हैं। So if I ask you कि ऐसे ऑथर्स बताओ जो मेन तो हैं लेकिन टीचर्स नहीं हैं, ऐसे लोग इस एरिया में लाई करेंगे यहाँ तक, ठीक है। ये जो मैंने ये रिप्रेजेंट किया है ये होंगे authors and men, not teachers. तो इस तरह से आप VENN DIAGRAM को इंटरप्रेट करते हो। अगर मैं आपसे पूछूं ऐसे ऑथर्स और टीचर्स बताओ जो कि मेन या मेल नहीं है, ठीक है, हमें मेल वाला पार्ट नहीं चाहिए, वो वाले कॉमन एलिमेंट्स बताओ जो कि ऑथर्स और टीचर्स हैं। ये कहाँ पे होगा? ये एरिया होगा राइट, क्योंकि इस कॉमन एरिया में तो वो लाई करते हैं ना जो मेल भी होंगे, जो ग्रीन सर्कल के भी अंदर आ रहे हैं। सिमिलरली अगर मैं बोलूँ हमें मेल और टीचर्स चाहिए बट ऑथर्स नहीं, तो वो कहाँ लाई करेंगे? वो लाई करेंगे सिर्फ इस पोर्शन में। ठीक है, I hope ये अब आपको अच्छे से क्लियर हो रहा है। So let's move on. एक और एग्जाम्पल, एक डिफरेंट VENN DIAGRAM देखते हैं। हमें बताना है मेन, फादर्स, इंजीनियर्स, ये तीन ग्रुप्स हैं, इन तीनों का रिलेशनशिप VENN DIAGRAM से कैसे रिप्रेजेंट होगा ये बनाना है। तो आप भी अपनी नोटबुक पर बना सकते हैं, साथ ही मैं भी आपको बना के बताती हूँ। सबसे पहले हमने बना लिया ये ग्रुप जो कि मेन को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब मैं पूछूं आपसे कि ये जो फादर्स वाला ग्रुप है वो ऑब्वियसली मेन वाले ग्रुप का ही एक पार्ट होगा, ऐसे कोई भी यहाँ पे फादर्स नहीं होंगे ना जो मेन वाले ग्रुप में बिलोंग नहीं करते। तो आपका फादर्स का जो ग्रुप है वो मेन वाले ग्रुप के अंदर ही बिलोंग करेगा। सो अब थर्ड कैटेगरी पे जाते हैं, हमने इन दोनों का रिलेशन बना दिया। सो थर्ड कैटेगरी देखते हैं इंजीनियर्स। इंजीनियर्स मेन भी हो सकते हैं, विमेन भी हो सकते हैं। तो ऐसा नहीं है इंजीनियर्स पूरा मेन के अंदर बनेगा। इंजीनियर्स का ग्रुप कुछ इस तरह से बन जाएगा आपका, जिसका कुछ पार्ट मेन के साथ कॉमन भी है, कुछ पार्ट ऐसा भी है जो मेन के साथ कॉमन नहीं है। सो this is how ये VENN DIAGRAM बनेगी। अब इसमें इंटरसेक्शन वाला पार्ट जो है वो थोड़ा डिफरेंट है। हमने अभी तक जितनी एग्जांपल्स फर्स्ट क्लास में देखी थी और आज भी जो भी देखा है, तो इसको एक्सप्लेन करती हूँ। So this is your diagram, जहाँ पे ये ब्लू सर्कल जो है ये मेन को रिप्रेजेंट कर रहा है, yellow circle is representing fathers and the red circle is representing engineers. तो सबसे पहले हम कंसीडर करते हैं सिर्फ फादर्स वाला येलो सर्कल और इंजीनियर्स वाला रेड सर्कल, इन दोनों के बीच का कॉमन देखते हैं। इन दोनों के बीच का जो कॉमन एरिया है वो यहाँ पे आपको दिख रहा है। यहाँ पे वो लोग लाई करेंगे जो कि फादर्स भी होंगे, इंजीनियर्स भी, और मेल तो वो होंगे ही क्योंकि फादर्स का पूरा ग्रुप ही मेल्स के अंदर लाई करता है। और अगर आप ध्यान से देखो, ये जो मेल्स का ग्रुप है, मेन का ग्रुप है, अगर इसको इंजीनियर्स के ग्रुप से निकाल दें, ये मेन का ग्रुप था ना, ये फादर्स ये इंजीनियर्स, अगर मेन का ग्रुप निकाल दें तो ये जो हिस्सा है यहाँ पे वो इंजीनियर्स होंगे जो मेन नहीं है, यानी फीमेल। डॉग्स, पेट्स और कैट्स, ये एग्जाम्पल हमने फर्स्ट क्लास में की थी जहाँ पे हमने कुछ इस तरह बनाया था। ये डॉग्स थे, यहाँ पर पेट्स थे और कुछ ऐसे कैट्स थी। सो let's see कि ये डायग्राम जो है डॉग्स, पेट्स और प्लांट्स, ये कैसे बनेगी। सो ये देखिए, ये आपके सारे के सारे डॉग्स हैं, उनका ग्रुप है, और ये आपके सारे के सारे पेट्स का ग्रुप है। कंप्लीट लिख देती हूँ, पेट्स। और जो ये कॉमन एरिया है ये आपके पेट डॉग्स होंगे, और जो ये एरिया बचा ये आपके वो डॉग्स होंगे जो कि पेट्स नहीं हैं। उसी तरह से इस एरिया में वो पेट्स होंगे जो कि डॉग्स नहीं है। So now let's see the third one. Third हमें दिया था प्लांट्स। हम जानते हैं प्लांट्स के ग्रुप का डॉग या पेट्स के साथ कुछ भी कॉमन नहीं है। सो जो प्लांट्स का ग्रुप होगा वो यहाँ पे बन जाएगा अलग से। सो ये आपकी जो है VENN diagram, डॉग्स, पेट्स और प्लांट्स की VENN diagram ऐसे बनेगी। So as you can see, यहाँ पे ब्लू पोर्शन से आप पेट्स को रिप्रेजेंट कर सकते हो, इस पिंक वाले से डॉग्स को, and the green one for plants, right. तो ये आपकी जो है VENN diagram बन गई। तो क्लास 1 में मैंने आपको 6 एग्जाम्पल्स बताई थी, आज मैंने आपको 3 एग्जाम्पल्स बताई है। इन सारी ही एग्जाम्पल्स को आप नोट कर लीजिए नोटबुक में। So now let's start with a few questions. Question में आपको कुछ इस तरह दिया होगा, which of the following diagram best depicts the relationship among animals, dogs, pets. मतलब कुछ भी 3 चीज़ें दी होंगी, ऑप्शंस में कुछ वेन डायग्राम्स गिवन होंगी। मैं स्क्रीन पे पहले वेन डायग्राम नहीं रखती हूँ because I want कि आप लोग अपनी नोटबुक लीजिए, क्वेश्चन देखिए और खुद ड्रॉ करके, और उसके बाद हम ऑप्शंस देखेंगे कि इनमें से कौन सा ऑप्शन हमारी डायग्राम के साथ मैच करता है। इसको देखते कैसे बनेगा। तो अगर आप देखो कि एक सर्कल होगा जो कि एनिमल्स को रिप्रेजेंट करेगा और जो डॉग्स हैं वो एनिमल्स के ग्रुप का ही एक पार्ट है, राइट। तो यहाँ पे आपके डॉग्स बन जाएंगे। सो पेट एनिमल्स भी एनिमल्स वाले ग्रुप के अंदर ही आएगा, राइट। लेकिन पेट एनिमल्स का एनिमल्स के साथ तो रिलेशन समझ आ गया ना कि ये एनिमल्स होंगे और यहाँ पर होंगे आपके pet animals. But pet animals और डॉग्स का रिलेशन कैसा होगा, तो वो कुछ ऐसा होगा, पेट एनिमल्स और डॉग्स का इंटरसेक्शन बनेगा कुछ इस तरह, क्योंकि पेट एनिमल्स और डॉग्स दोनों में ही कुछ ऐसे एलिमेंट्स हैं जो कॉमन नहीं है और कुछ एलिमेंट्स हैं जो कॉमन होंगे। तो इस डायग्राम में उसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, आपका एनिमल्स का ग्रुप बन गया, डॉग्स का रिप्रेजेंट कर दिया, पेट एनिमल्स का ग्रुप यहाँ पे कुछ इस तरह से बनेगा। So this will be your Venn diagram. कैसे, ये जो आउटर सर्कल है ब्लू में, ये आपके एनिमल्स को रिप्रेजेंट करेगा। वन ऑफ the circles जो उसके अंदर है it will represent dogs and one circle will represent pet animals. ठीक है, डॉग्स और पेट एनिमल्स में there will be something common and there will be a few things जो कि कॉमन नहीं होंगी। एंड सपोज इसी एग्जाम्पल में आपको कैट्स भी रिप्रेजेंट करना है, वो कैसे होगा? यहाँ पे आपके डॉग्स है, this is the pet animals, और ये आउटर आपका एनिमल्स को रिप्रेजेंट कर रहा था। कैट्स रिप्रेजेंट करना है तो वो कुछ पेट एनिमल्स के साथ इंटरसेक्ट करेगा and it will be inside the animal वाला ब्लू सर्कल है उसके अंदर। तो ये आपका कैट्स को रिप्रेजेंट कर देगा क्योंकि यहाँ पे कुछ पेट कैट्स होंगी जो कॉमन एरिया है, राइट। तो यहाँ से आपको ऐसे अंडरस्टैंडिंग करनी है। बट एनीवे आपकी जो डायग्राम थी, वेन डायग्राम इस क्वेश्चन की, वो कुछ इस तरह बनेगी। तो ऑप्शंस देखते हैं। सो जैसे हमने डायग्राम बनाई थी उसके अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। ये आउटर सर्कल आपका एनिमल्स, एक इनर सर्कल आपका dogs and another one for pet animals, and ये इंटरसेक्ट करेंगे, राइट। तो इसीलिए बी ऑप्शन लिया। अगर इंटरसेक्ट नहीं कर रहा होता इन सम अदर एग्जाम्पल तो हम डी ऑप्शन चूज करते। So let's see question number 2, boys, students, athletes. इसको कैसे रिप्रेजेंट करना है? तो पहले हम बॉयज़ और स्टूडेंट्स का बना लेते हैं। तो यहाँ पे आपके अगर बॉयज़ रिप्रेजेंट हो रहे हैं तो स्टूडेंट्स कुछ इस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे, क्योंकि कुछ बॉयज़ ऐसे होंगे जो स्टूडेंट्स हैं, कुछ बॉयज़ होंगे जो स्टूडेंट्स नहीं हैं। उसी तरह से कुछ स्टूडेंट्स होंगे जो कि बॉयज़ हैं और कुछ स्टूडेंट्स जो है बॉयज़ नहीं होंगे। सो इस कॉमन एरिया में वो लोग होंगे जो कि बॉयज़ भी हैं और स्टूडेंट्स भी। तो बॉयज़ एंड स्टूडेंट्स का वेन डायग्राम तो बन गया, बट अगर इसी के साथ आपको एथलीट्स का भी बनाना है तो वो कैसे बनेगा? अगर आप खुद सोचिए, पहले बॉयज़ के साथ रिलेशन देखते हैं। तो बॉयज़ और एथलीट्स का जो ग्रुप होगा उनमें कुछ कॉमन होंगे और कुछ कॉमन नहीं होंगे, राइट। बॉयज़ एंड एथलीट्स में कुछ बॉयज़ एथलीट्स होंगे, कुछ बॉयज़ एथलीट्स नहीं होंगे। उसी तरह कुछ एथलीट्स जो हैं वो बॉयज़ होंगे और कुछ नहीं होंगे। तो ये तो हमें पता चल गया रिलेशन कैसे बनेगा। बट स्टूडेंट्स और एथलीट्स में क्या कुछ कॉमन है? ऑफ कोर्स है। कुछ स्टूडेंट्स जो है वो एथलेटिक होंगे, एथलीट्स होंगे, कुछ नहीं होंगे। सिमिलरली एथलीट्स भी कुछ जो होंगे वो स्टूडेंट्स होंगे, कुछ एथलीट्स ऐसे होंगे जो स्टूडेंट नहीं है, राइट। कुछ कॉमन होगा इनके ग्रुप में and some things will not be common. तो इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? एथलीट्स वाला ग्रुप जो है उसका बॉयज़ के साथ भी कुछ कॉमन है एंड स्टूडेंट्स के साथ भी कुछ कॉमन है। सो इनको ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता है एथलीट्स को। Athletes will have something in common with boys, with students and with both of them. ये जो सेंटर में है ये वो पोर्शन है जो बॉयज़ भी है and they are students as well and they are athletes as well.
तो इस क्वेश्चन की जो डायग्राम है वो कुछ इस तरह बनेगी। यहाँ पे आपके बॉयज़, ठीक है, स्टूडेंट्स एंड एथलीट्स। ये जो सेंटर का पोर्शन है यहाँ पे वो बॉयज़ होंगे जो स्टूडेंट्स भी हैं, एथलीट्स भी। उसी तरह से this common portion will be जो बॉयज़ और एथलीट्स हैं but they are not students, ठीक है। बट इतनी डेप्थ में हमें नहीं जाना है, we just had to make the Venn diagram जो कि आपकी बन गई। So let's see the options. So as we can see हमारा जो ऑप्शन ए है वो करेक्ट हो जाएगा। This circle represent boys, one circle represent students and third one represent athletes. ये जो क्वेश्चन है ये सिमिलर है किस क्वेश्चन के जो हमने एग्जाम्पल में देखा था, मेन, फादर्स और इंजीनियर्स, उसी को थोड़ा सा चेंज करके मेन को फीमेल बना दिया है, ठीक है, या इसको आप वुमेन बोल लो। साथ ही मदर्स है और डॉक्टर्स। तो इसकी VENN DIAGRAM कैसे बनेगी? So this is a group जो आपका होगा फीमेल्स का, और जो मदर्स होंगी वो इस ग्रुप का ही एक पार्ट है, और जो डॉक्टर्स हैं उसको कैसे इसके साथ ज्वाइन करना है? डॉक्टर्स कुछ ऐसे होंगे जो फीमेल्स होंगे और कुछ होंगे जो फीमेल्स नहीं हैं, एंड डॉक्टर्स और मदर्स में भी कुछ कॉमन एलिमेंट्स होंगे, the mothers who are doctors as well. तो यहाँ पे आपका ये जो सर्कल बन जाएगा ये आपका रिप्रेजेंट करेगा डॉक्टर्स को। डॉक्टर्स का मदर्स के साथ भी कुछ कॉमन एरिया आ गया, फीमेल्स के साथ भी कुछ कॉमन एरिया आ गया, एंड इंडिविजुअल भी कुछ एरिया है जो कि फीमेल्स के साथ इंटरसेक्ट नहीं करता। तो ये आपकी डायग्राम थी, एक बार फिर देख लेते हैं। ये आपके रिप्रेजेंट कर रहे हैं फीमेल्स, मदर्स एंड डॉक्टर्स। ये डायग्राम्स आप अपने नोटबुक पे बना लीजिए, एग्जाम्पल्स सारी नोट कीजिए जितनी भी क्लास 1 में हुई थी और जो आज हो रही है। This will help you a lot. So let's see the options. Female, mothers and doctors. Option C वो करेक्ट होगी। ये आउटर सर्कल आपका females, inner circle mothers, and this one जो इंटरसेक्ट भी कर रहा है दोनों के साथ वो कौन सा है? Doctors. So this is your correct option C. So beverages, tea and coffee. So ये वाला जो डायग्राम है ये भी आप अपनी नोटबुक में बनाइए, देखिए ज़रा कैसे बनती है। तो कैसे बनेगी ये वाली डायग्राम? एक आउटर सर्कल होगा जो रिप्रेजेंट करेगा सारी बेवरेजेस, ठीक है, सारी बेवरेजेस को ये रिप्रेजेंट कर रहा है, और जो टी है वो भी एक पार्ट होगा बेवरेजेस वाले ग्रुप का, and the coffee will also be a part of it, but इन दोनों में कोई इंटरसेक्शन नहीं होगी because tea and coffee में कुछ कॉमन नहीं है, राइट। तो इसकी VENN DIAGRAM कुछ इस तरह बनेगी। अब आप इसी एग्जाम्पल में और चीज़ें भी ऐड कर सकते हैं।
और कोई बेवरेज भी सोच सकते हैं। अगर आपने कोल्ड ड्रिंक डालना है तो यहाँ पर ही एक और सर्कल बनेगा जो कोल्ड ड्रिंक को रिप्रेजेंट करेगा, राइट। तो इस तरह से आप खुद की एग्जांपल्स भी सोच के अपनी नोटबुक पे लिख सकते हैं, उसकी VENN DIAGRAM बनाइए, जिससे आपको ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल ही क्लियर हो जाएगा। सो let's see option कौन सा सही आएगा। बेवरेजेस, टी एंड कॉफ़ी में ऑप्शन बी करेक्ट होगा। ये आउटर सर्कल आपका बेवरेजेस, इनर सर्कल एक टी को रिप्रेजेंट करेगा and another one will represent coffee. तो इसमें भी हम two things at a time लेंगे, तीनों को एक साथ नहीं सोचेंगे, पहले दो को and then we'll bring in the third one. Clerks जो है, कुछ क्लर्क्स गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हो भी सकते हैं, कुछ क्लर्क्स ऐसे भी होंगे ऑफ कोर्स जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ नहीं है। तो इसकी डायग्राम ऐसे बनेगी। गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को मैं जी से रिप्रेजेंट कर रही हूँ। कुछ गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ होंगे जो क्लर्क है वो कॉमन, और कुछ क्लर्क्स जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं है, और कुछ गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ऐसे जो क्लर्क वाली पोजीशन पे नहीं है। ये डायग्राम तो हमारी बन गई। एजुकेटेड पर्सन कैसे फिट इन होगा? वो कुछ इस तरह से फिट इन हो जाएगा। सारे एजुकेटेड पर्सन्स जो है वो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ नहीं होते और सारे एजुकेटेड पर्सन क्लर्क भी नहीं होते, राइट। इसीलिए कुछ ऐसा एरिया भी रखना पड़ेगा जो कि उन दोनों के साथ कॉमन नहीं आ रहा। तो आपकी जो VENN DIAGRAM है कुछ इस तरह बनेगी। यहाँ आपके क्लर्क्स है, यहाँ आपके गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ एंड यहाँ पे आपके educated person. Let's see the options. इस क्वेश्चन का आंसर होगा option A. So this is your try it yourself question. अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आ रहे हैं या आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो मैं आपको बता दूं, वीडियो के एंड पे मैं एक ट्राई it yourself question देती हूँ जिसका आंसर आप मेरे को कमेंट करके बता सकते हैं। सन, प्लैनेट्स एंड अर्थ, ये तीन आपके ग्रुप्स है जिसको आपने VENN DIAGRAM से रिप्रेजेंट करना है। तो इसकी VENN DIAGRAM आप बनाइए एंड then check कि ABCD इनमें से कौन सी ऑप्शन करेक्ट होगी। एंड अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट time आए हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Also go and check out the playlist जो JKSSB class 4 के लिए स्पेशली बनाई गई है प्लेलिस्ट, जिसमें जनरल अवेयरनेस, रीजनिंग, मैथ्स आपको सारी वीडियोस मिल रही हैं। So all I want to say, go and watch the videos, prepare for the exam, and all the best to all of you. That's all from my side. Thank you so much.